नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। उत्तराखंड में लोकसभा चुनाव से पहले विधानसभा सत्र को लेकर सियासत गर्मा गई है। दरअसल धामी कैबिनेट ने बजट सत्र गैरसैंण में न कराकर देहरादून में कराने का फैसला लिया। सरकार का तर्क है कि पक्ष और विपक्ष के कई विधायकों ने सत्र गैरसैंण न कराकर देहरादून में कराने का अनुरोध किया था, जिसके बाद सरकार ने विधायकों की मांग को मानते हुए सत्र को देहरादून में कराने का फैसला लिया। बता दें कि प्रदेश सरकार ने देहरादून में इसी महीने के अंत में बजट सत्र करने का फैसला लिया है। हालांकि बजट सत्र कब शुरू होगा यह तय करने के लिए कैबिनेट ने मुख्यमंत्री को अधिकृत किया है। आपको बता दें कि इस पर सियासी बवाल लगातार देखा जा रहा है, सियासत गरमाई हुई है। इस फैसले के बाद लगातार विपक्ष जो है वो सरकार को आड़े हाथों लेता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस ने आरोप लगाया, कांग्रेस ने कहा कि टेंट में भी सत्र गैरसैंण में कराया और बीजेपी ठंड का हवाला देकर गैरसैंण में सत्र कराने से भाग रही है। बीजेपी ने सिर्फ गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाकर अपनी जिम्मेदारी का पूरा मान लिया है। वहीं मुख्यमंत्री का कहना है कि विधायकों के अनुरोध पर यह फैसला लिया गया है।
सत्र हमारा यहीं देहरादून में होगा और उसमें अधिकांश जो हमारे सभी पक्ष विपक्ष सभी दलों के विधायकों ने भी माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी को भी और मुझे भी लिखित रूप में भी दिया था और मिलकर भी उन्होंने कहा था, क्योंकि अभी वहाँ पर कुछ लोग बीमार भी हैं और सभी लोगों के लिए एकाएक थोड़ा सा व्यवस्थाओं की काफ़ी कमी हो जाती है, इसके कारण से सब लोगों ने अनुरोध किया था। इस पर जो है ये निर्णय हुआ है कि सत्र यहीं पर होगा।
हरिद्वार में आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों सहायिकाओं का आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सेविका मिनी कर्मचारी संगठन हरिद्वार के बैनर तले धरना प्रदर्शन अपनी चार सूत्रीय मांगों को लेकर नारेबाजी करती हुई नजर आई। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन दिया है। हरिद्वार में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने अपनी चार सूत्रीय मांगों को लेकर कलेक्ट्रेट परिसर तक रैली निकाली और धरना प्रदर्शन किया। बीते लंबे समय से भोजन माताएं न्यूनतम वेतन छब्बीस हजार किए जाने की मांग कर रहे हैं। वहीं इस आंदोलन में एसपी की मांग, बेरोजगारी, किसानों के आंदोलन के समर्थन में सरकार से मांग की है। आंदोलनकारियों का कहना है कि भजन माता को बिना किसी कारण के हटाया जा रहा है। उनके सामने मांग रखी जा रही है कि जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं वही महिला भोजन माता का काम करेगी। भोजन माताओं से सवाल किया कि जितनी भी सरकारी कार्मिक वर्तमान समय में विभिन्न सरकारी कार्यालयों शिक्षक विभाग में कार्यरत हैं, क्या उनके बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं? अगर नहीं तो फिर केवल भोजन माता पर इस तरह का तानाशाही नियम कानून क्यों थोपा जा रहा है? वहीं सीटू के गानेंद्र खंतवाल और मदन मिश्रा ने कहा कि वर्तमान सरकार जनविरोधी सरकार है। किसान परेशान, जवान मजदूर परेशान, व्यापारी परेशान, इनके बावजूद सत्तासीन पार्टी अपने तानाशाही रवैये से बाज नहीं आ रही।
इटावा में दो साल पहले भी किसानों ने लंबे समय तक आंदोलन किया था, जिसमें 700 किसानों की जान चली गई थी, जिसके बाद सरकार को किसानों के आगे झुकना पड़ा था और काले कानून को वापस लेना पड़ा और किसानों को एमएसपी देने का वादा किया गया। लेकिन अभी तक किसानों को एमएसपी नहीं मिली है, जिससे नाराज होकर किसान फिर से आंदोलन कर रहे हैं और सरकार उन पर लाठियाँ और आँसू गैस के गोले चलवा रही है। हम किसानों के साथ हैं, किसानों पर बर्बरता करने वाले लोगों को सरकार में रहने का अधिकार नहीं है, शिवपाल यादव ये कहते हुए नजर आए। वहीं पल्लवी पटेल ने बड़बोले नेता को हराया था और वो सेकुलर नेता हैं, वो अभी भी समाजवादी पार्टी में, हम लोग आपस में बैठकर बातचीत करके निपटाएंगे। आपको बता दें कि शिवपाल यादव भी लगातार बातें कहते हुए नजर आए। साथ ही साथ स्वामी प्रसाद मौर्य भी सीनियर नेता हैं, अगर उन्हें कोई नाराजगी है तो हम लोग बैठकर बातचीत करेंगे। शिवपाल सरकार में भ्रष्टाचार, बेरोजगारी और महंगाई चरम पर है, लोग परेशान हैं। उन्होंने यूपी में लोक निर्माण विभाग के द्वारा चालीस हजार करोड़ रुपए गड्ढे भरने में खर्च करने पर उन्होंने कहा कि यह भ्रष्टाचार है। सात साल से सरकार केवल गड्ढे भरने में लगी है और गड्ढे नहीं भर पा रही है। आगरा में किसानों का अनोखा प्रदर्शन, मुआवजा न मिलने से किसान आक्रोशित। एडीए ने जमीन की है अधिग्रहण, लेकिन नहीं मिला मुआवजा। किसान यमुना में उतरे, यमुना में किया प्रदर्शन, हाथों में तख्तियां लेकर किसानों ने नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी मौके पर मौजूद नजर आए। एतमादपुर के रहना कला के पास यमुना में प्रदर्शन किया। उत्तर प्रदेश के जनपद श्रावस्ती में संदिग्ध परिस्थितियों में व्यक्ति की मौत हो गई, जिससे ग्रामीणों के साथ ही आसपास के क्षेत्र में हड़कंप मच गया। घटना की सूचना मिलते ही स्थानीय थाना पुलिस मौके पर पहुंचे। घटना की जानकारी उच्च अधिकारियों को दी गई, जिसके बाद मौके पर फॉरेंसिक टीम पहुंची है। साक्ष्य संकलन कर जांच पड़ताल में जुटी है। वहीं पुलिस ने शव का पंचनामा पर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस मौत के कारणों का पता लगाने में जुटी हुई है। वहीं पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा, लेकिन पुलिस पहेली को सुलझाने के लिए जुटी हुई है। व्यक्ति को किसी ने मारा है या आत्महत्या की है, ये सुलझाने की कोशिश लगातार की जा रही है। झांसी मंडल की डीआईजी कलानिधि मिथानी ने कहा कि यूपी पुलिस की परीक्षा को शांतिपूर्ण सही ढंग से संपन्न कराने के लिए प्रशासन ने कमर कस ली है। परीक्षा से संबंधित सभी विभागों को जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। इसके साथ ही एलओ विभाग खासतौर से निगरानी का काम कर रहा है। इस बार परीक्षा में सेंध लगाने वाले सॉल्वर गैंग पर पैनी नजर रहेगी। परीक्षा स्थल तक पहुंचने के लिए किसी भी अभ्यर्थी को परेशानी न हो, इसके लिए यातायात की उचित व्यवस्था है। इसके अलावा सुरक्षा के लिहाजे से बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन पर नजर रखी जा रही है। श्रावस्ती में एडिप के 318 और व्योश्री के 1877 चिन्हित लाभार्थियों को सहायक उपकरणों का वितरण किया गया। डीएम कृतिका शर्मा, विधायक रामफेरन पांडे, सांसद राम शिरोमणि वर्मा के साथ पुलिस अधीक्षक घनश्याम चौरसिया दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम को शुभारंभ करते हुए नजर आए। कलेक्ट्रेट स्थित तथागत हॉल में भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया। व्योश्री और एडिप जोन के तहत चिन्हित जिले के कुल पाँच लाभार्थियों को वितरित किया जाएगा सहायक उपकरण। वृद्धधन और दिव्यांगों को बत्तीस हजार पाँच सौ पैंसठ उपकरणों को निःशुल्क दिया जाएगा। उपकरण पाकर वृद्धजन और दिव्यांगजनों के चेहरे खिले रहे। दिव्यांगजनों के लिए एलिमको द्वारा दी जा रही मदद लोग लगातार सहायता कर रहे हैं। आपको बता दें कि इससे कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि कृत्रिम अंग सहायक उपकरण का वितरण करने से उन लोगों को काफी मदद होगी।
केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और यूपी सरकार के जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने कानपुर के नवनिर्मित 20 एमएलडी के सीटीईबी ट्रीटमेंट प्लांट का निरीक्षण किया। इस दौरान गजेंद्र सिंह शेखावत ने नमामि गंगे परियोजना के तहत निर्माण हो रहे इस ट्रीटमेंट प्लांट की बारीकियों से रूबरू हुए अधिकारियों से बात की। वहीं मीडिया से बात करते हुए केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि 2025 प्रयागराज कुंभ के पहले गंगा को आचमन के लायक पूर्ण तरीके से सुधार लिया जाए, जिसको लेकर केंद्र सरकार से राज्य सरकार तक नमामि गंगे परियोजना के तहत अलग अलग ट्रीटमेंट प्लांट के माध्यम से गंगा को शुद्ध करने में लगा हुआ है। वहीं कभी कभी जो लेदर इंडस्ट्री को स्नान या अन्य वजह से बंद करना पड़ता है, उस लेदर इंडस्ट्री को आने वाले 2025 तक पूर्ण रूप से चालू कर दिया जाएगा। फिर उन ट्रेनिंगों को दोबारा से बंद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वहीं केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि इस गंगा को शुद्ध करने में जो बचे हुए नाला गंगा में सीधे गिर रहे हैं, उनके लिए सरकार सौ करोड़ की परियोजना लाकर इन नालों को भी बंद कराने का काम करेगी। कानपुर में जुमे की नमाज पर शुक्रवार को भी अलर्ट जारी रहा। पुलिस कमिश्नरेट के सभी आला अधिकारियों ने संवेदनशील क्षेत्रों में पैदल गश्त किया। सभी आम जनमानस को सुरक्षा का एहसास कराया। हर बार की तरह इस बार भी police commissioner Akhil Kumar, additional SP police commissioner Harish Chandra सहित अन्य अधिकारियों ने बॉडी सेफ्टी के साथ पेट्रोलिंग की। मीडिया से बातचीत करते हुए additional police commissioner Harish Chandra ने बताया कि पुलिस कमिश्नर के निर्देशन में सभी डीसीपी, एडीसीपी, एसीबी सहित अन्य पुलिसकर्मी अपने जोन, सर्किल और क्षेत्र में पैदल गश्त कर रहे हैं। साथ ही सीसीटीवी कैमरा, ड्रोन कैमरे से निगरानी की जा रही है। आगरा में लोकल टूरिस्ट एसोसिएशन ने एसपी जीआरपी से मुलाकात की। एसपी जीआरपी को सौंपा ज्ञापन। जीआरपी प्रीपेड के सभी ऑटो और टैक्सी चालकों को ड्रेस में रहने की मांग की जा रही है। पर्यटक को ले जाने के दौरान टैक्सी और ऑटो चालक तंबाकू और शराब का सेवन नहीं करें। पर्यटक के सामने आपस में अभद्र भाषा को रोकने के लिए मॉक ड्रेस कोड में रहने वाले ड्राइवर्स को प्रीपेड बूथ पर प्राथमिकता दी जाए। कानपुर घंटाघर में बीते दिनों अधिवक्ता होमगार्ड के बीच हुए बवाल पर लॉर्ड्स के वर्तमान अध्यक्ष रविंद्र शर्मा ने पीड़ित अधिवक्ता के साथ पुलिस आयुक्त महादेव के मुलाकात की। उन्होंने मांग की है कि होमगार्ड चौराहों पर मोबाइल से फोटो खींचकर वसूली में व्यस्त रहते हैं, तुरंत बंद हो। आपको बता दें कि घंटाघर चौराहे पर बिना हेलमेट लगाए बाइक से जा रहे वकील को रोककर होमगार्ड ने चालान का डर दिखाया तो भारी हंगामा हो गया। वकील के विरोध करने पर दोनों में हाथापाई हो गई। अधिवक्ता ने आरोप लगाया कि होमगार्ड ने चालान के एवज में पांच सौ रुपये रिश्वत मांगी। कुछ ही देर में अधिवक्ता की ओर से बड़ी संख्या में वकील मौके पर पहुंचकर जाम लगा दिया। हरबंस मॉल थाने की पुलिस के अनुसार जिस बाइक का चालान काटने को लेकर होमगार्ड अधिवक्ता के बीच विवाद हुआ, वो बाइक ही पुलिस के सामने चोरी हो गई, जिससे अधिवक्ता और अधिवक्ता ज्यादा नाराज हो गए। वहीं अधिवक्ता के मुताबिक उन्होंने पुलिस से मामले में रिपोर्ट दर्ज करने की कही तो हरबंस मोहल थाना प्रभारी विनीत कुमार ने बाइक ढूंढवाने की बात कही, लेकिन उनकी एफआईआर दर्ज नहीं की। अधिवक्ताओं ने तहरीर देकर होमगार्ड के खिलाफ रंगदारी, मारपीट, गाली गलौज, धमकाने संबंधी धारा में रिपोर्ट दर्ज कराई है। वहीं होमगार्ड की तहरीर पर अधिवक्ता के खिलाफ मारपीट की धारा में क्रॉस एफआईआर दर्ज की गई। पुलिस आयुक्त ने अधिवक्ताओं को आश्वासन दिया है कि होमगार्ड को मोबाइल से फोटो खींचने से रोका जाएगा और अधिवक्ता की एफआईआर दर्ज कर उसका निस्तारण जल्द से जल्द किया जाएगा।
घंटाघर चौराहे पे हमारे वकील साहब के साथ घटना घटी, दुर्भाग्यपूर्ण, उसकी हम निंदा करते हैं कि एक होमगार्ड द्वारा चालान किया जा रहा है जो अवैधानिक है, जिस पर आपने उसकी जब वीडियो बनाने शुरू की तो उसने हमला कर दिया, जिसकी आपने रिपोर्ट लिखवाई और तीन थानों की पुलिस वहां मौजूद होने के बावजूद घटना स्थल से आपकी मोटरसाइकिल चोरी हो जाना, ये बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाता सुरक्षा पर। उसके लिए अभी हम लोग पुलिस कमिश्नर महोदय से मिले और एक और जो समस्या सारे शहर की है जो।
फर्रुखाबाद में किसान यूनियन के भारत बंद को लेकर नजरबंद किए गए किसान नेता किसान नेता और कानपुर मंडल के वरिष्ठ उपाध्यक्ष प्रभाकांत मिश्रा को सुबह से ही नेकपुर स्थित उनके आवास पर पुलिस ने नजरबंद कर दिया था। बेवजह किसान नेताओं को नजरबंद किए जाने से किसान यूनियन के कार्यकर्ता पदाधिकारी में भारी रोष है। वरिष्ठ उपाध्यक्ष प्रभाकांत मिश्रा ने बताया कि शीर्ष नेतृत्व के निर्देश पर किसान शांतिपूर्ण हड़ताल कर रहे थे। जिस तरह से सुबह ही सीओ सिटी प्रदीप सिंह समेत पुलिस ने घर पहुंचकर नजरबंद कर दिया, वो गलत है। उन्होंने कहा कि हमने ऐलान किया था कि किसान गंगा की परिक्रमा करेंगे, जिस पर प्रशासन के बहकावे में आकर सत्यगिरी महाराज ने मुझे फोन कर भ्रमण न करने की बात की। उन्होंने कहा कि जिसके बाद वो घर से जैसे तैसे धक्का मुक्की करते हुए नेकपुर गुमटी तक पहुंचे। वहां ADM Subhash Chandra Prajapati, CO city Pradeep Singh समेत पुलिस बल ने रोक लिया और ज्ञापन दिए जाने की बात कही, जिस पर किसान नेता राजी नहीं हुए। इसी बीच किसान यूनियन के नेताओं और कार्यकर्ताओं का आने का सिलसिला जारी रहा, जिसके बाद किसान यूनियन टिकैत गुट और झा गुट के पदाधिकारियों ने एसआर कोच के पास एडीएम को ज्ञापन दिया है। फतेहगढ़ कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला नेकपुर का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। कासगंज में जोरदार धमाके से घर में रखा गैस सिलेंडर फट गया। गैस सिलेंडर फटने से एक भी परिवार के आठ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। सिलेंडर फटने से लोगों में हड़कंप मच गया। सभी घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। सभी लोगों की हालत को गंभीर देखते हुए आगरा मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची डीएम एसपी मनोज कुशवाहा के मकान में रखा सिलेंडर लीक होने की वजह से ये हादसा हुआ। कासगंज सदर कोतवाली क्षेत्र के हुलका मोहल्ले की पूरी घटना। प्रदेश में योगी सरकार की नीयत किससे छिपी नहीं है। योगी सरकार हर तरह से गरीब की मदद करने की कोशिश कर रही है। एक तरफ तो भूमाफियाओं पर शिकंजा कसती नजर आ रही है, वहीं दूसरी तरफ तमाम जिलों में भूमाफियाओं का गिरोह संचालित हो रहा है, जिन पर प्रशासन के हाथ तक नहीं पहुंच पा रहे। मामला बलरामपुर जिले तुलसीपुर तहसील से जुड़ा हुआ है। यहाँ एक वृद्ध पीड़ित व्यक्ति लगातार थाने और तहसील के चक्कर काट रहा है, लेकिन उसके कई साल से न्याय नहीं मिला, जबकि वृद्ध के पास जमीन के सारे बैलेट पेपर और उसके नाम से जमीन का खाता है। पीड़ित जब थाने पर जाकर न्याय के लिए गुहार लगाता है तो उसी को बैठकर चालान कर दिया जाता है और मामला आया राम गया राम जैसा हो जाता है। पीड़ित ने अपनी जमीन को खाली करवाने के लिए दर्जनों बार प्रार्थना पत्र दिए और तहसील प्रशासन को भी दिए, लेकिन उन पर कोई सुनवाई नहीं हुई। मामला ग्राम पंचायत पिपरवा, बिशनपुर तहसील और थाना तहसीलपुर का है। हरदोई जिले में बरेली से लापता एक युवक का शव बरामद किया गया। उसके सिर पर गोली लगी हुई थी। कोतवाली देहात पुलिस शव का पोस्टमार्टम करा रही है। फरीदपुर कोतवाली की पुलिस एक गुमशुदगी के मामले में मोबाइल के लोकेशन पर हरदोई पहुंची थी। यहाँ पर कोतवाली देहात क्षेत्र के एक युवक को गिरफ्तार कर उसकी निशानदेही पर लाल पालपुर के निकट ईट भट्टा के सामने नहर से शव को बरामद किया गया। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि पूरे मामले में आवश्यक कार्रवाई की जा रही है। बरेली के युवक की हरदोई में हत्या से सनसनी फैल गई।
ये मैं मार्तंड प्रकाश सिंह, एडिशनल एसपी पश्चिमी हरदोई। आ, कल बरेली की पुलिस थाना फरीदपुर से आई थी। उनके यहाँ से एक 18 वर्षीय युवक, करीब 18 वर्षीय युवक जो 11 तारीख से गायब था और वहाँ गुमशुदगी लिखी गई थी।
खबर गाजीपुर से, जहाँ पुलिस ने यूपी आरक्षी भर्ती परीक्षा से पहले एक बड़े सॉल्वर गैंग का भंडाफोड़ कर दिया। पकड़े गए बदमाश यूपी पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा में सेंध लगाने की तैयारी में जुटे थे। गाजीपुर में पुलिस ने पेपर आउट कराकर नकल कराने वाले सॉल्वर गैंग का पर्दाफाश किया। पुलिस ने सॉल्वर गैंग के आठ सदस्यों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने नौनहारा थाना क्षेत्र के बिरदादपुर से सॉल्वर गैंग के आठ बदमाशों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने पकड़े गए बदमाशों से छह लाख रुपए कैश, इक्कीस लाख के चेक बरामद किए हैं। पकड़े गए सॉल्वर गैंग के पास से बड़ी संख्या में फर्जी दस्तावेज, सत्रह अभ्यर्थी के मूल शैक्षिक अंक पत्र, प्रमाण पत्र, उनतीस अभ्यर्थियों के यूपी आरक्षी भर्ती परीक्षा के एडमिट कार्ड, आठ आधार कार्ड, पांच नकल चिट के नमूने, चौदह मोबाइल फोन, कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, एक कार और तीन बाइक बरामद की गई है। पकड़े गए बदमाशों ने बताया कि सॉल्वर गैंग में वाराणसी के किशन मिश्रा, सुनील मिश्रा भी शामिल हैं। सॉल्वर गैंग विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में परीक्षा केंद्रों अन्य स्रोतों के जरिए सांठगांठ कर परीक्षा से पहले प्रश्न पत्रों के अलग अलग सेट को व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त कर उनसे उत्तर सेटवार तैयार कराकर परीक्षार्थियों को परीक्षा सुरक्षा होने से दो घंटे पहले भेज देते थे। गैंग लोगों से प्रति अभ्यर्थी सात से आठ लाख रुपए लेता था। जो लोग पैसा नकदी नहीं दे पाते थे उनसे गैंग के सदस्य ब्लैंक चेक लिया करते थे। कासगंज में नाले में दस साल के मासूम का शव मिला। बीती देर रात शाम दूध लेने के लिए मासूम निकला था और नाले में गिर गया। देर रात तक घर नहीं पहुंचने पर बच्चों के जो माता पिता हैं वो परेशान हो गए। परिजनों की तलाश करने पर बच्चे का कोई पता नहीं चल सका। आज लोगों ने नाले में तैरता बच्चे का शव देखा। बच्चे का शव मिलने से परिजनों में हड़कंप मच गया। जानकारी मिलने पर कासगंज नगर पालिका अध्यक्ष प्रतिनिधि तहसीलपुर पहुंचे। मौके पर चौदह फीट गहरे नाले से जेसीबी की मदद से दो घंटे बाद बच्चे का शव निकाला गया। कासगंज कोतवाली के गंगेश्वर कॉलोनी स्थित सोलह बीघा का पूरा मामला। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने उत्तरकाशी में विशाल जुलूस के साथ सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड सरकार से बार बार अपनी मांग को लेकर निवेदन करते आ रहे हैं, जिससे कि हमारे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को उत्तराखंड सरकार से मिलने का मौका नहीं दिया जा रहा। इस विशाल रैली से माध्यम से उत्तराखंड सरकार से अपनी बात पहुंचाने का फैसला लिया है। वहीं अपनी मानदेय को बढ़ाने के लिए जिलाधिकारी मेहरबान सिंह बिष्ट को ज्ञापन दिया है। छह सौ रुपये प्रतिदिन की मांग और दो लाख रिटायरमेंट होने पर प्रावधान रखा जाए, जिससे कि बची कुछ जिंदगी को अच्छे से व्यतीत किया जाए। महोबा में कोतवाली परिसर के अंदर महिला ने जहरीला पदार्थ खा लिया। शिकायत के बाद कार्रवाई न होने से आहती महिला इन्वर्टर लगाने पर दुकान मालिक पर दुष्कर्म का प्रयास करने का आरोप लगाया। थाना सहित एसपी को शिकायती पत्र देकर नहीं हुई कार्रवाई। पुलिसकर्मियों ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया। महोबा कोतवाली पुलिस ने आनन फानन में आरोपी दुकानदार के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।